तंत्र का मतलब बेलगाम संभोग नहीं है जैसी बात अमेरिका के लोगों ने फैलाई है। तंत्र का मतलब है एक तकनीक। कई चीज़ें हैं, अगर मैं अपने आसपास होने वाली चीज़ों की बात करूँ तो वो बिल्कुल परिकथा की तरह है। अचानक आप ऐसे बन जाते हैं कि जीवन एक खेल है। अब यह संघर्ष नहीं रहा।
Namaste. Uh, can you talk about mentalism?
मेंटलिज्म क्या है?
Uh, mentalists like
ओ, मेंटलिस्ट, वो मूवी, उस तरह।
mentalism, yeah.
Hollywood Hollywood movie के हिसाब से मत चलिए। वहाँ बहुत सी चीज़ें बढ़ा चढ़ाकर पेश की जाती हैं, लेकिन क्या मानव मन कुछ कर सकता है? बाहर? बेशक। बेशक कर सकता है। आज अगर मैं इस शब्द को बोलता हूँ तो मुझे विश्वास है कि बहुत सारी गलतफहमियाँ मौजूद हैं, क्योंकि ये कहीं और से आता है। तंत्र का मतलब यही है। तंत्र का मतलब बेलगाम संभोग नहीं है जैसी बात अमेरिका के लोगों ने फैलाई है। तंत्र का मतलब है एक तकनीक। तकनीक यानी उस समय जब हमारे पास तकनीक के कोई बाहरी उपकरण नहीं थे, हमें एहसास हुआ कि सबसे ऊँचे स्तर की तकनीक यहाँ है और इसका इस्तेमाल करना कई अलग-अलग तरीकों से। अब अगर हम उस दरवाजे के बाहर देखना चाहते हैं तो हमें एक पेरिस्कोप चाहिए। अब किसी ने एक तरीका खोज लिया उसके पार देखने का बिना पेरिस्कोप के, अपने मन का इस्तेमाल करते हुए अपने शरीर के दायरे से परे। अभी मन आपके शरीर के दायरे में काम कर रहा है, आप उसे वहाँ इस्तेमाल करना चाहते हैं। ऐसा करना संभव है, यह असंभव नहीं है। बात बस इतनी है कि तमाम अजीबों गरीब और बेतुकी बातों पर विश्वास किया जाता है। अगर आप उन चीजों को छांट दें तो कई मायनों में जाने अनजाने में आप में से कई लोग ये कर रहे हैं। आप दुनिया में जो चाहते हैं वो बनाते हैं, अगर आप वाकई में चाहते हैं। एक तरह से बस आपका फोकस ही उन चीजों को संभव बनाता है। शायद वो इतने ठोस रूप में न हो जितना सिनेमा में होता है, लेकिन आप में से हर कोई कुछ हद तक इसे कर रहा है, है ना? आप कितनी अच्छी तरह इसे करते हैं ये निर्भर करता है। कई चीजें हैं। अगर मैं अपने आसपास होने वाली चीजों की बात करूँ, वो बिल्कुल परिकथा की तरह है। मैं ऐसी बकवास पर यकीन नहीं करूँगा। अगर कोई मुझे बताए तो मैं आपको नहीं बताऊँगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप उन चीजों पर विश्वास या अविश्वास करें। लेकिन हर दिन मेरे आसपास के लोग ऐसी चीजें देखते हैं जो उनके लिए चमत्कार से कम नहीं है, लेकिन इसमें कोई चमत्कार नहीं है। जीवन एक बड़ा चमत्कार है। क्या आप उसका एक हिस्सा हैं या आप उससे बाहर हैं, ये एक बड़ा सवाल है। क्या ये एक बड़ा चमत्कार नहीं है? ये शख्स एक नूडल खाता है और ऐसा बन जाता है। क्या ये चमत्कार नहीं है?
ये एक चमत्कार है, है ना? सवाल यह है कि क्या आप जागरूकता से उसमें हैं या आप उससे बाहर हैं? ये एक बड़ा सवाल है। अगर आप उसमें हैं तो आप देखिए, अगर आप किसी विचार का इस्तेमाल करते हैं, ये वो वैसे शुरू में पूछ रहे थे हम इसे कैसे करें। मान लीजिए आप एक विचार पैदा करते हैं, क्या आपने गौर किया है? मान लीजिए आप एक विचार पैदा करते हैं और फिर आप इस विचार में अपनी भावनाएँ डालते हैं, अचानक ये विचार बूम हो जाता है। हम्म, हाँ या ना? अभी मैं एक विचार पैदा करता हूँ, ओह ये कितनी अच्छी इंसान है, लेकिन अब मैं अपनी भावना उस विचार में डालता हूँ। अब अचानक आप मेरे लिए सिर्फ एक और इंसान नहीं हैं, आप मेरे लिए कुछ और ही हैं। यह हकीकत है या नहीं? सिर्फ इसलिए क्योंकि आपने अपने विचार में अपनी भावनाएँ डाली। अब एक अगली चीज है, अगर आप अपनी जीवन ऊर्जा उसमें डाल दें जागरूकता के साथ, तो अचानक यह पूरी तरह से कुछ और बन जाएगा। अचानक आप ऐसे बन जाते हैं कि जीवन एक खेल है। अब यह संघर्ष नहीं रहा, क्योंकि चमत्कार हमेशा हो रहे हैं। आप एक छोटा सा बीज डालते हैं, वो पेड़ बन जाता है, ये नूडल खाते हैं, ये एक आदमी बन जाते हैं। मैं कह रहा हूँ कि ये कि ये हर समय हो रहा है। जरा देखिए, आप जड़ में गंदगी डालते हैं, जरा देखिए वो खुशबू बन जाती है। क्या हर जगह चमत्कार और चमत्कार नहीं हो रहे हैं? सवाल बस ये है कि क्या आप जागरूकता से इस चमत्कारी सृष्टि का एक हिस्सा हैं या आप अपने ही तर्क में उलझे हुए हैं और इस चमत्कार से बाहर हैं। सारा अंतर बस यही है।